हेलो एवरिवन कैसे हैं आप सब आई होप कि आप लोग अच्छे होंगे बढ़ियां होंगे और स्वास्थ होंगे सो फ्रेंड आज की इस वीडियो में मैं आप लोग के साथ सेर कर रही हूं सिंपल वेडिंग गेस्ट मेकप लूग आई होप कि आप लोग को हमारा ये वीडियो पसंद आएगा अगर पसंद आएगा गाईज तो लाइक सेर सब्सक्राइब जरूर कीज़ेगा और मैं आगे इस वीडियो में दिखाऊंगी कि मैंने कौन-कौन से प्रोडक्ट को यूज करी है इस मेकप के लिए सो लेट सी यहां पर देख सकते हैं हमारे फेस पे अभी कुछ भी मेकप नहीं है बिल्कुल क्लीन है अभी जस्ट कुछ देर पहले मैंने फेस बॉस करी थी और यहां पर जो सबसे पहले मैं यूज कर रही हूं गाईज वो है आयूर का टोनर जो की क अपने ही लगाईए थोड़ी सी आपको परेशानी होगी बाकी यह तोनर अच्छा है तो देख सकते हैं इस तरीके से मैंने फेस पे टोनर लगा ली हूं और सेकेंडर में यूज कर रही हूं गुड़ वाइप का यह सीरम है जो की काफी ज्यादा अच्छा है मिठी मिठी सी खुषबू है और इस तरीके से मैंने लगाई हूं सीरम से जितने भी आपके पोर्स जो है वो मिनिमाईज होते हैं उसके साथ आपके जो मेकप है उसको बहुत ही ज्यादा ग्लोइनेस प्रोवाइड करता है तो सीरम जरूर लगाईए कभी भी किसी भी मेकप के पहले और ज देख सकते हैं यहां पे हमारा है वो सीरम लगा लिए है और फेस काफी जादा मॉस्टराइज हो गया है देन जो मैं नेक्स्ट यूज करने वाली हूं कोई भी मॉस्टराइजर क्रीम बायोटी का कोकोनट लाइटनिंग ब्राइटनिंग क्रीम है तो अभी मैं फिल्हाल वि देख सकते हैं इस तरीके से मैंने अपने फेस पे लगा ली और अभी जो हमारा है फेस बहुत ही अच्छे तरीके से मॉस्टराइज हो गया है और विंटर सीजन है क्योंकि अजब तक कि हम अपने मेक अप के लिए बेस को कंप्लीट नहीं करेंगे इन दसेंस कि अच्छे से मॉस्टराइज नहीं करेंगे तो हमारा जो मेक अप है वह बहुत ही ज़्यादा देर तक कि नहीं टीकेगा बहुत जल्दी वह एक ड्राइड ड्राइने से पहले मैं यहां पर प्राइमर को नहीं लगाई हूँ तो मैं भूल गई थी यहां पर स्रियसली मुझे याद नहीं रहा तो मैं नहीं लगाई हूँ आप लोग ऐसा गलती कभी मत कीजेगा क्योंकि फाउंडेशन से पहले प्राइमर लगाना काफी ज़्यादा जरूरी होता है मैं यहां पर नहीं लगाई हूँ और इसके बाद देख सकते हैं मैं इस तरीके से ब्लेंड कर ले रही हूँ अच्छे तरीके से ब्लेंड नहीं करते हो तो अच्छा नहीं लगता है सारा कुछ ब्लेंडिंग का खेल होता है तो आप अच्छे तरीके से ब्लेंड कीजे फांडेशन को या फिर ऐसे ब्लेंड करना होता है जब तक ब्लेंड नहीं करेंगे तो आपकी कट क्रीज आते रह तो देख सकते हैं मैं पहले बता दे रही हूं आप लोको दिन मैं यहां पर यूज कर रही हूंगा इस कॉमपक्ट जो कि कॉमपक्ट हो है फुड़ा सा हमारे जो है वह स्कीन है वो मॉस्टाइश टाइप के हो गया है तो मैं यहां कॉंपेक्ट के हिल्प से अच्छा तरीके से थोड़ी सी ड्राई लादूंगी अपने फेस पे यह जो हमारा लैकमी का कॉंपेक्ट है विटामी नहीं होता है गाइस तो आपके स्कीन के लिए काफी जादा यूज कर रही हूं में राँस, मैं यहां पर टार्कusement जाधिल के भी 25ад बद हादंगी तो मैं अला है में कॉंपळों का कॉंकि हमारे जो एर आरा है वो नहीं को हो देली किसले में करने हैं मैं तो मैं जो इम अछूची मैं कम आप अजादा इवि होने वाला घूग सेक्टिन इस तरीके से मैंने आइव्रोज को fill कर ले रही हूं इस तरीके से और मैं यहाँ पे जो use कर रही हूं guys यहाँ पे help कर रही हूं यह आइव्रोज साइडो पैलेट में था यह भरस तो मैं उसी के help कर रही हूं आई-सैडो. आई-सैडो का color जो मैंने collect करी है वो है गोल्टेन color क्योंकि जो हमारा saari का जो border है वो just golden color कहीं है तो मैं यहाँ पे golden color को ही select करी हुँ अपने आई-सैडों base को जो crease है उसको मैं crease को base दूगी इसी color से और मैंने जो brush का use कर रही हूं guys वो है अलग से ब्रस मैंने यह आई सैडो पेलेट का ब्रस यूज नहीं कर रही हूं और यहां पर थोड़ा सा मैं वाइट कलर ली हूं गई ताकि जो हमारा है उपर में थोड़ा सा मैं इस कलर का लगा लूँ ताकि जो हमारा है अलग सा दिखे आई सैडो जो थोड़ा सा है थ अच्छे तरीके से मर्ज कर ले रहे हूं को देन गई यहां पे जो हमारा साड़ी है रेड तो मैं रेड लिपिस्टिक जो लगाने बाली हूं उसी का मैं यूज करी हूं अपने आई सेडो के लिए ताकि जो हमारे गोल्डेन और जो मरून का है कम्बिनेशन वह काफी ज्याद लगे हमारा आई सेडो तो इस तरीके से मैंने थोड़ा थोड़ा से लगा ली हूं और अगर आई सेडो लगा रहे हैं अगर अच्छा खासा आप चाहते हैं पिग्मेंटेशन के लिए तो आप उसके पहले थोड़ा सा आप कुछ जेल लाइक ऐलोवेरा या फिर कुछ नहीं पड़ी है और मेरा अच्छे तरीके से आप ही गया है और आप खुद ही देख सकते हो किस तरीके से मैंने सोची थी कि दोनों अपने साड़ी के ही कलर का आई सेडो यूज करूँ तो यहां पे बिल्कुल परफेक्ट लगा है हमारे साड़ी के कलर का बिल्कुल मैरून और golden के combination में तो आप लोग को ही हमारा कैसा लगा वो मुझे बताइएगा जरूर की eyeshadow हमारा कैसा लगा थोड़ी सी मैं यहाँ पे white color लूँगी ताकि जो हम अपने corner में इस तरीके से रख सकूँ ताकि जो हमारा है और सुन्दर लगे और हमारा जो eyeshadow है वो guys थोड़ी सी प्यारा लगे तो आप लोग को कैसा लगा हमारा eyeshadow collection तो आप लोग मुझे comment में जरूर बताइएगा देन यहाँ पे हमारा है वो eyeshadow complete हो जाता है देख सकते हैं कुछ इस तरीके से और मैं कोशिस कर रहे हूँ guys कि थोड़ा सा भी कोई cut crease ना आए और अच्छे तरीके से मैं blend कर ले रहे हूँ देन guys यहाँ पे जो मैं use कर रहे हूँ color war का waterproof यह जो है वो eyeliner है तो इस तरीके से मैंने eyeliner को भी ज़्यादा मोटा नहीं लगाई है simple medium बाला ही लगाई हूँ ताकि जो है ज़्यादा उभर ना लगे इस तरीके से और मेरे एक काईज में लग गए है और सेकेंड आईज में भी मैं लगा लूँगी इस तरीके से और फ्रेंट जब भी आप अगर eyeliner लगा रहे हो तो कोशिस किजिए दोनों match जरूर किजिएगा क्योंकि कभी-कभी ऐसा होता है न गाईज किसी में मतलब मोटा लग गया किसी में पतला लग गया तो ये नहीं होना चाहिए ये आप लोग जरूर परफेक्ट मैच जरूर करवा लिजेगा तो देख सकते हैं अब यहाँ पर मैं यूज करने जा रही हूँ क्योंकि आइज का मेक अप और काजल नहीं हो तो अच्छा नहीं लगता है तो ऐसे भी गाईज अगर आप कितना भी आइज अढ़ो अगरे रहा कुछ भी लगा लगा लो काजल नहीं लगता है तो वो जो लूक आना चाहिए वो नहीं लग पाता जब भी आप काजर लगाते हो तो आपका जो आइस का मेकप हो कम्पलीट हो जाता है तो देन यहाँ पे मैं लगा ली हूँ एंड हेर स्टाइल में गाईस नॉर्मल जो मेरा बाल है वो सिंपल खोल के ही रखी हूँ तो मैंने सेम रेड कल़ का पिक करी है क्यूंकि पहले से अलरेडी मेरा पिक का पूंद करी है वो मेकप को ज्यारा सुंदर लगा है यहां पिस्टिक करी हूँ सेम कलर है और यह यह कलर मुझे काफी ज्यादा पसंद है गाईज मैं यह कौन सा कलर है इसका पर डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक से अर कर दूँगी काफी ज्यादा बढ़िया है और अच्छा लगा मुझे इसका लिपिष्टिक कलर वार का यह वाला इंजस्ट मैं इसमें से थोड़ा सा अपने चिक पे भी लगा ले रही हूं क्योंकि चिक जो भी है थोड़ा सा मरून-मरून सा लगे और कलर के साथ क्योंकि कोई भी ड्रेस अगर आप पहने गाईज उसके साथ मुझे जो जिस कलर का रहता है वो कलर का ज्यादा सुन्दर आपका चिक का कलर हो वो थोड़ा सा वुस्ट टाइप का हो क्योंकि ज्ञारा ज्यादा सुन्दर लूक देता है अंगर बलैक नेस वाली कोई भी अपने हो तो वहाँ पर आप रेड डाल सकते हो काफी ज्यादा सुन्दर लगता है यहाँ पर मैंも सिटड इ का हाइलाइटर यूज कर रही हूँ क्योंकि हाइलाइटर के बीना जो फेक नेकप है वो ग्लोई-ग्लोई सा नहीं लगता तो मैं यहाँ पे यूज करी हूँ स्विच ब्यूटी का हाइलाइटर और देख सकते हैं कुछ इस टाइप का जो ब्रस का मैं यूज करी हूँ थोड़ी सी ब्रस है वो कर्व सेप में है ताकि यह जो ब्रस होता है वो कोंटोरिंग के लिए हाइलाइटर लगाने के लिए बढ़िया होता है तो मैं इस टाइप के ब्रस का यूज करी हूँ और यहाँ पे जो है हमारा हाइलाइटर भी अच्छे तरीके से लग गया है और जो मेरा ओवराल मेकप है वो कम्प्लीट से हो गए है देख सकते हैं इस त यहाँ पे मैं यूज कर रही हूं बिंदी और बिंदी मैं थोड़ा सथ चोटा हैं यह सिंपल सा बिंदी यूज करें हूं क्यूंकि मुझे प्लेन ही ज्यादा सुन्दर लगता है आप लोग ने गेस किया होगा जितने भी मेरे पीछे के वीडियो है मैं प्लेन बिंदी ज् करी है इन सारी यहरिंग को सो आप लोग को यह मेरा यहरिंग कैसा लगा वो मेरे को जरूर बताइएगा मुझे तो बड़ी प्यारी लगी आप लोग को कैसा लगा जरूर बताइएगा और इसका जो डिजाइन है कुछ यूनिक टाइप का है और बड़ा प्यारा लगा यह स मेरे को इंस्टाग्राम पर फॉलो नहीं कर रहे हैं तो आप मुझे वहां भी फॉलो कीजिए मैं बहुत बढ़ियां अच्छा वहां पर वीडियो ले करके आती हूं सारे एक्टिविटी का और यहां पर हमारा है वह मेक अप है वह रेडी हो गया है सो देख सकते हैं इस लुक मेरा जो फाइनल लुक है सो आई होब कि आप लोको अच्छा लगा